Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा जो आज का हमारा Yoga का टॉपिक है फोर्थ यूनिट का, वो क्या है? सेतुबंध आसन। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। इसके बाद आपका एक और आसन रह जाता है और कुछ प्राणायाम प्राणायाम रह गए बेटा और एक क्रिया रह गई। ठीक है, फिर ये आपका कंप्लीट हो जाने वाला है। उसके बाद आप अपनी क्वेश्चंस की प्रिपरेशन करके और अपना Yoga क्विज अच्छे से दे सकते हो। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। और ये आगे कोई भी competition होंगे बेटा इससे रिलेटेड तो उसमें भी हेल्प करेगा, या फिर आप एज ए इसको सब्जेक्ट के रूप में पढ़ोगे उसमें भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो सेतुबंध मतलब क्या होता है बेटा? फॉर्मेशन ऑफ ब्रिज। ठीक है, तो जो ब्रिज होता है उसी को सेतु बोलते हैं, या सेतु पुल भी सुना होगा आपने। तो ये उस तरीके की कुछ इमेज बनाता है। ठीक है, इसीलिए इसका क्या नाम पड़ गया? सेतुबंध, सेतुबंध आसन। ठीक है, in this asana the thighs, butts, waist and dorsal region are raised in air resting on feet, arms and shoulders. ठीक है, तो इसमें बेटा क्या होता है, जो हमारे फीट्स होते हैं, ठीक है, जो हमारे फीट्स हो गए, हील और ये क्या नाम है, नीज हो गए, या धड़ हो गया बेटा हमारा, कमर हो गई, या हिप्स हो गए, वो सारे क्या होते हैं, एयर में रहते हैं। ठीक है, ऊपर उठे हुए होते हैं। तो इसी और ठीक है, और किस पर होता है जो भी कि हमारी पूरी बॉडी का वेट होता है वो हेड पर, और आपके जो ये मतलब कि हैंड्स हो गए, शोल्डर हो गए और जो फिट हो गए। ठीक है, तो इन पर रहता है आपका सारा बॉडी का वेट। ठीक है, तो यही इसमें बताया गया है। और इसमें शेप जो है वो किस तरीके की दिखती है, it resembles the position of a bridge, hence the name is Setubandhasana. ठीक है, अब इसको परफॉर्म कैसे करना है बेटा, तो सबसे पहले आप क्या करोगे कि कम, कमर के बल लेट जाना है आपको। ठीक है, और अपने जो लेग्स हैं उन दोनों को टुगेदर एक तरीके से अटैच कर लेना है। फिर क्या करना है, अपने हैंड्स को बिल्कुल बॉडी के साइड में लेकर आना और उनको पाम के साथ फ्लोर पर रेस्ट करने देना है। ठीक है, फिर क्या करना है, फोल्ड करना है दोनों लेग्स को। ठीक है, एट द नीज, घुटनों से उनको मोड़ना है और जो आपके जो तलवे होंगे जो बोलते हैं उनको, उनको ग्राउंड पर इस तरीके से रेस्ट कराकर उनको ऊपर उठाना है लेग्स को। लेग्स को ऊपर उठाते उठाते बेटा क्या करना होगा आपको, ये जो धड़ है इस पार्ट को भी और कमर के पार्ट को भी, इन सबको ऊपर उठाने की कोशिश करनी है। और क्या करना है, जो आपके जॉइंट्स होंगे, एंकल्स होंगे, उनको अपने हैंड से पकड़ लेना है। ठीक है, और इनके जो आपकी हील्स हैं और जो आपके हिप्स हैं, इनके बीच में कम गैप होना चाहिए। जितना आप इनको क्लोज ला सकते हो उतना इसमें अच्छा होगा, इतना आपका अच्छे से पोस्चर बनेगा। ठीक है, और जो आपका हेड होगा बेटा ग्राउंड पर इस तरीके से रेस्ट करना चाहिए और पूरी बॉडी का वेट आपका किस पर होना चाहिए, शोल्डर पर होना चाहिए या फिर हैंड्स पर होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से आपको कुछ देर के लिए इसमें रख, रुकना होगा, जितना और उतना ही आपको करना है, ऊपर उठाना है जितने में आप कंफर्टेबल फील करो। ठीक है, और मेंटेन करना है। फिर फिर रिलीज़ करने के लिए सबसे पहले क्या करो, एंकल से रिलीज़ करोगे अपने हैंड से। ठीक है, फिर क्या करोगे, अपनी थाइज को लोअर डाउन करोगे फ्लोर के ऊपर, फिर स्ट्रेट करोगे और एक्सटेंड करोगे लेग्स को। ठीक है, अपने जो लेग्स होंगे उनको स्ट्रेट करना है, फिर उनको मतलब कि एक्सटेंड कर देना है, फैला देना है फर्श पर ही। ठीक है, ब्रिंग लेग्स टुगेदर, फिर उनको एक साथ ले आना है, arms by the side of the body, और जो आपकी आर्म्स होंगी वो साइड में रहेंगी, जैसे स्टार्टिंग पोजीशन में आपको आ जाना है। ठीक है, तो इस तरीके से तो ये परफॉर्म करना है। अब बेटा इसमें डूज डोंट क्या है, do's and knees should be kept apart while performing initial. ठीक है, तो जब आप इनिशियली इसको परफॉर्म करोगे तो जो आपके नीज होंगे वो थोड़ा अपार्ट होंगे एक दूसरे से। ठीक है, एक साथ अटैच नहीं हो पाएंगे। ठीक है, या आपको करने हैं, दूर रखने की कोशिश करनी है क्योंकि आप बैलेंस नहीं बना पाओगे नहीं तो, ठीक है। Do not get disheartened in the initial stage if you are unable to catch hold the ankles. और स्टार्टिंग में हो सकता है कि आप अपने पैर के जो एंकल्स हैं उनको टच ना कर पाओ अपने हाथों से, तो निराश नहीं होना, ये स्टार्टिंग में ऐसा होता है सभी के साथ, ठीक है। अब बेनिफिट्स क्या है बेटा इसके? It brings coordination between the body and mind and enhance concentration, ठीक है। तो ये क्या करता है बेटा, कंसंट्रेशन के लिए तो ये चैप्टर ही है पूरा, इसी पर बेस है, ठीक है, एनहांस करता है। It is beneficial to strengthen the lower back and abdominal muscles. तो मैक्सिमम आसन्स ऐसे हैं बेटा जो हमारी बैक प्रॉब्लम के लिए अच्छे होते हैं, और मैक्सिमम कह सकते हो या मोस्ट ऑफ दी ऐसे हैं कि जिसमें आपको परफॉर्म नहीं करना अगर आपके बैक में प्रॉब्लम है तो, ठीक है। और इट ब्रोडन्स दी चेस्ट, ठीक है। तो बेटा जो ये हमारा धड़ होता है उसको भी क्या करता है, ब्रोडन करने में हेल्प करता है, ठीक है। It release the tension and stiffness of the muscles and tone of the body. और ये क्या करता है, टेंशन को रिलीज करने में हेल्प करता है, अकड़ापन होता है मसल्स के अंदर, ऐठन होती है उसको दूर करने में हेल्प करता है, ठीक है। अब लिमिटेशन क्या है बेटा, do not practice if suffering from any back problem, cardiac problem, ठीक है। कार्डियक होती है बेटा जो हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है, हाई ब्लड प्रेशर और एक्सेसिव ओबेसिटी, या फिर ज़्यादा मोटापे का शिकार हो तो भी आपको इसको ये परफॉर्म नहीं करना। तो यहाँ से एक और क्वेश्चन बन जाता है कि जिनको मोटापे की दिक्कत होती है तो वो कौन सा आसन नहीं कर सकते, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, यूनिक। तो बेटा ये तो था हमारा इस टॉपिक के बारे में सारी डिटेल बेटा, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा सेतुबंध आसन। नेक्स्ट जो है बेटा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.